हाँ जी, गुड मॉर्निंग। चलो जी, आज हम ऐसे क्वेश्चन की बात करें जो नया नहीं है, न्यू स्टडी मटेरियल में डला हुआ है, न्यू स्टडी में जो अभी 2022 और उसके बाद के लिए, पर सेम क्वेश्चन एमटीपी में भी, अभी का एमटीपी में और अभी के आरटीपी में भी आया है। समस्या है दोनों के सॉल्यूशन जो सॉल्व किया है आईसीएआई ने, प्रेजेंटेशन अलग-अलग है। क्वेश्चन की बात करूंगा, अच्छा क्वेश्चन है, सुनो। आरटीपी में भी डला है इस बार की, एमटीपी में भी डला हुआ है और हमारे स्टडी मटेरियल में भी है। स्टडी मटेरियल में सॉल्यूशन अलग है उसी क्वेश्चन का, सेम क्वेश्चन का, और एमटीपी और आरटीपी में सॉल्यूशन अलग है। क्या फॉलो करें, कौन सा क्वेश्चन है, क्योंकि आरटीपी और एमटीपी दोनों में कवर किया तो मुझे ऐसा लगता है इस क्वेश्चन के विषय में डिस्कशन कर लेना चाहिए। और सर हमारी बुक में, आपकी बुक में ऑलरेडी कवर्ड है, तो आप चिंता ना करो, हालांकि आप सॉल्यूशन थोड़ा सा चेंज कर लोगे। मैं बात कर रहा हूँ सर रिवीजन क्वेश्चन की, तो बात कीजिए, रिवीजन लेक्चर कहाँ है? इसके लिए मैं आपके साथ, आपके पास लाइव आने वाला हूँ आज ही के दिन, और करीब 3 से 4 के बीच में मैं लाइव आऊँगा और मैं बात करूँगा रिवीजन लेक्चर्स का क्या करना है। ठीक है जी, 3 से 4, आज 3 से 4 के बीच मैं वो क्वेश्चन की बात कर लूँ। यस, एमटीपी में देखोगे तो एमटीपी में दिखाई दे रहा होगा वो क्वेश्चन, और सर क्वेश्चन नंबर कौन सा, क्वेश्चन नंबर 5 बी। एमटीपी जो आया एमटीपी 1 मार्च 2022 में आया, कब के अटेम्प्ट के लिए, मई 2021, और आरटीपी में भी आया है। और वो क्वेश्चन है interest रेट कैप का। हालांकि जब स्टडी मटेरियल चेक करोगे उसमें भी ये क्वेश्चन डला हुआ है, पेज नंबर मिल जाएगा 11.17 में, ठीक है। और कौन सा वाला स्टडी, न्यू स्टडी मटेरियल जिसमें लिखा है मई 2022 ऑनवर्ड्स। सेम क्वेश्चन, देखते हैं क्या क्वेश्चन है। क्वेश्चन है interest रेट कैप का। मैं डिस्कशन करने कॉन्सेप्ट नहीं आया, वो आपको आता है, पर एक बार रीड तो करना पड़ेगा। तो लिखा textile manufacturer has taken floating interest rate, loan ले रखा भाई 40 लाख रुपए का 1 April 2012 को, 40 लाख रुपए का। अगर आपने फ्लोटिंग रेट पर लोन ले रखा है तो आपको चिंता तो है, और क्या डर है कहीं रेट ऑफ interest फ्यूचर में बढ़ ना जाए। बढ़ेगा तो आपको ज्यादा रेट ऑफ interest, ज्यादा interest देना पड़ेगा। तो बोला the rate of interest at the inception of, जब, जब लोन लिया था तो बोले था 8.5% पर एनम, और interest जो पे करना है वो 31 March को पे करना है, और 4 साल के लिए आपने लोन ले रखा। तो भाई हर साल रेट ऑफ interest देखना पड़ेगा क्या है, उस हिसाब से आपको interest का पेमेंट करना पड़ेगा। पर बोले जैसे हमने लोन लिया था अप्रैल 2012 में, तो अक्टूबर ठीक 6 महीने बाद Central बैंक ने प्रोजेक्शन किया है कि रेट ऑफ interest ये हो सकते हैं फ्यूचर में।
8.75% हो सकता है, 10% हो सकता है, 10.5% हो सकता है, 7.75। यहाँ तक का, यहाँ का तो ठीक लग रहा है, लेकिन अनुमानित है, अनुमानित है कि rate of interest 8.5% से बढ़ सकता है। और साहब क्या आपने लोन ले लिया है? हाँ, हमें इस समय पता नहीं था, हमें अक्टूबर में पता, लोन लेने के बाद पता लग रहा है कि साहब rate of interest future में बढ़ सकता है, आपने फ्लोटिंग रेट पर लोन ले रखा। क्या टेंशन है? यस। क्या इसको हैच करना पड़ेगा? हाँ। तो हैच करने के लिए क्या है? तो बोले आप बोरोइंग, बोरोवर को एडवाइस दीजिए कि आप रिस्क को किस तरह से हैच कर सकते हो, क्योंकि आपका एक्सपेक्टेशन है कि rate of interest बढ़ेगा और आप इसको पैग करना चाहते हो, फिक्स करना चाहते हो, और कितना रखना चाहते हो? 8.5% रखना चाहते हो। और इसके लिए आपके पास एक ऑप्शन अवेलेबल है interest रेट वाला, जिसको आप interest रेट कैप बोलते हो। कैप का मतलब मैंने क्या समझाया? Call option. और हम बैटिंग करते हैं, हालांकि प्रीमियम देना पड़ता है, हम बैटिंग करते हैं कि rate of interest बढ़ेगा कितना परसेंट, एक्सरसाइज प्राइस यहाँ ये है, नहीं यहाँ नहीं बताया, शायद वो आगे बताएगा कि यार 8.5% से ऊपर जाएगा तो हम एक्सरसाइज कर लेंगे, उससे कम गया तो लैप्स। ठीक है, ठीक है सर। तो यही लैंग्वेज क्या यहाँ भी लिखी हुई है? यस, कोई शक की बात नहीं, मैं रिपीट नहीं करूंगा। हालांकि यहाँ उसने ऐसे टेबल में बना रखा है और यहाँ उन्होंने ऐसे पैराग्राफ में दे रखा है, कोई फर्क नहीं पड़ता भाई, पैराग्राफ हो चाहे टेबल हो। यहाँ तक ठीक है, यस। अब आगे पढ़ूं, यस। बस यहाँ उन्होंने कुछ नहीं कहा कि उन्होंने कहा कि हम इसको पैक करना चाहते तो बताइए हम किस तरह से हैच करें। और यहाँ भी पॉइंट नंबर 1 में वही लिखा है, हालांकि यहाँ प्रीमियम के विषय में भी कुछ इन्फॉर्मेशन दिया है और यहाँ पहला पैराग्राफ में प्रीमियम के विषय में कोई इन्फॉर्मेशन नहीं दिया, डजंट मैटर। तो मैं पहली बात कर लूँ, हाँ बात कौन सी कर रहा हूँ कि, कि interest रेट कैप। तो इसमें पहला जो पॉइंट है उसमें दोनों ने एक जैसा सॉल्यूशन है, ये फर्स्ट वाला पॉइंट है। और फर्स्ट वाला पॉइंट जो एमटीपी में कर रखा है, ये एमटीपी है, ये है स्टडी मटेरियल। उन्होंने भी वही बात रखी कि हम पे नहीं करना चाहते 8.5%। ये क्यों समझा, समझा भी रहा हूं मैं, क्यों समझा रहा हूं, क्योंकि मुझे पर्सनली ऐसा लगता है कि इसके आने की उम्मीद है। ठीक है, तो बोले 8.5% से ज़्यादा हम देना नहीं चाहते, तो हम इसके लिए क्या कर सकते, बोले एग्रीमेंट के लिए हम क्या कर सकते, बोले हम interest rate cap by कर सकते हैं। ठीक है भाई, और यहाँ भी क्या वही बात लिखी होगी, यहाँ भी उन्होंने वही बात लिखी है, सारी चीजें वही है कि 40 लाख हो गया नोशनल प्रिंसिपल जिस पे हम कैप खरीदेंगे 8.5% पर एनम, उससे ऊपर जाएगा तो हम एक्सरसाइज कर लेंगे। ठीक है, यहाँ सारी बात उन्होंने वही लिखी और यहाँ भी लगभग लगभग क्या एक एक शब्द वही लिखे है, तो पहले पॉइंट में बिल्कुल दिक्कत नहीं है, यहाँ तक ठीक।
ठीक है सर, अब बात करते हैं दूसरा पॉइंट, दूसरा पॉइंट, दूसरे पॉइंट में क्या लिखा, बोले एज्यूमिंग प्रीमियम नेगोशिएट कर लेंगे दोनों पार्टी, ठीक है, और प्रीमियम कितना, point seven five percent to be paid in advance. और बोले मान लो rate of interest हो गया टेन, टेन पॉइंट टू हो गया, इलेवन पॉइंट फाइव हो गया, नाइन पॉइंट टू फाइव हो गया, एट पॉइंट टू फाइव हो गया। और बोला एक्चुअल में अगर rate of interest ये हो गया तो बताइए कैप से आप किस तरह से फायदा उठाओगे, आपको सेटलमेंट will be executed, मतलब आपको बताना पड़ेगा कि वो जो ड्यू डेट है उसमें सेटलमेंट किस तरह से होगा, ठीक। और क्या इसमें भी पॉइंट नंबर टू में यही लिखा है? यस। बोले प्रीमियम नेगोशिएट कर लेंगे दोनों पार्टी, ठीक है, और rate of interest बोले ये हो गया, तो बताइए interest रेट जो कैप किया है अपने परचेस किया उससे किस तरह से फायदा उठाओगे, ठीक है, सेटलमेंट किस तरह से एग्जीक्यूट करोगे। यहां तक कोई दिक्कत नहीं। यहां आईसीएआई ने स्टडी मटेरियल का सॉल्यूशन किसी और तरीके से कर रखा है और एमटीपी आरटीपी में जो ये क्वेश्चन डाला उसका सॉल्यूशन किसी और तरीके से कर रखा है। दोनों ही सही है, ऐसा नहीं कि दोनों, एक अमाउंट में दे रखा है, एक परसेंटेज में दे रखा है। लेकिन कहीं ना कहीं तो बच्चों का सवाल आया है मेरे पास, सर हम करें कैसे, हमें करना तो एक ही तरीका है, और हमको डर थोड़ा सा लगता है कि पता नहीं जो पेपर चेक कर रहा भगवान ही जानता है यार, उसको समझ में आएगा कि नहीं आएगा, उसने काट दिया तो। तो मेरा ये मानना जो लेटेस्ट है ना, लेटेस्ट उसको फॉलो करो, और लेटेस्ट आई स्टडी मटेरियल नहीं है, लेटेस्ट हमारा एमटीपी आरटीपी। बात करते हैं सॉल्यूशन किस तरह से होगा। ये है हमारा सॉल्यूशन, पॉइंट नंबर टू के लिए सॉल्यूशन कहाँ से है सर? यहाँ से। पॉइंट नंबर टू के लिए ये सॉल्यूशन, ये किसका सॉल्यूशन है? ये है स्टडी मटेरियल का। और ये किसका सॉल्यूशन है? ये है एमटीपी और आरटीपी में भी डला है उसका सॉल्यूशन। ये ज़्यादा इजी है कंपैरेटिव इसके। मैंने ऐसे करवा रखा हूँ भाई, जिन्होंने मुझसे क्लास ले रखा मैंने ऐसे करवा रखा हूँ, क्योंकि मैं तो वही फॉलो करता हूँ। लेकिन जिन्होंने भी क्लास ले रखा, मेरी रिक्वेस्ट है कि अब थोड़ा सा ऐसा फॉलो। सर इसमें कौन सी गल-, गलती नहीं है, ये भी सही है, मैं मना नहीं कर रहा हूँ, पर ये फॉलो करो जी, मुझे नम पास करवाना आपको, ठीक है। तो देखिए सर क्या है, ये वाला देखिए क्या, ये तो हम बाद में समझ लेंगे, ये वाला देखिए। तो साहब आपने कैप खरीदा है 8.5%, मतलब 8.5% से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज, हाँ ये तो बात आती है, प्रीमियम की बात हम बाद में कर लेंगे। 8.5% से ऊपर जाएगा तो एक्सरसाइज। सर अगर 10.2% होता है तो हम एक्सरसाइज कर लेंगे और हमें वो जो कैप खरीदा उससे पे ऑफ मिल जाएगा 1.7%। It means हम बोरो तो करेंगे 10.2 पे, लेकिन हमें 1.7 का ग्रॉस पे ऑफ मिल जाएगा, तो अल्टीमेटली हमें 8.5% ही कॉस्ट पड़ेगा।
अगर सर 11.5 हुआ तो भी एक्सरसाइज कर लेंगे हम, यस, कैप एक्सरसाइज करोगे कि नहीं? यस, तो हमें 3% मिलेगा कैप से, हमें देना है 11.5 मर मिल जाएगा थी, तो हमें कॉस्ट तो सर 8.5 उससे ज्यादा पड़ेगा ही नहीं सर। और सर अगर 9.25 हुआ तो, तो भी हमें पे ऑफ मिल जाएगा 8.5% हमें कॉस्ट पड़ेगा। लेकिन सर 8.25 हुआ तो हम एक्सरसाइज ही नहीं करेंगे ऑप्शन, ऑप्शन नाम दिया है सर, ऑप्शन ही क्यों, एफआरई भी तो हो सकता है, यहाँ ऑप्शन नाम दिया है, ठीक। तो इस, इस कंडीशन में हमें 8.25% ही कॉस्ट पड़ेगा। बड़ा सिंपल सॉल्यूशन में चाहता ही ऐसे था। और भाई साहब यहाँ क्या कर रखा है सर, यहाँ उन्होंने अमाउंट में दे रखा, उन्होंने कहा यार पे ऑफ कितना मिलेगा 1.7%, उन्होंने निकाला है 40 लाख का 1.75%, तो हमें ग्रॉस पे ऑफ मिलेगा 40 लाख, ये तो है यार 1.70%, 40 लाख, 40 लाख इंटू 1.70%, तो हमें 68,000 का ग्रॉस पे ऑफ मिले। इट मीन्स यहाँ अमाउंट में है और यहाँ परसेंटेज में है, यहाँ अमाउंट में डाल रखा है और यहाँ परसेंटेज में डाल रखा है। तो सर हम क्या करेंगे, हम टेबल बना के करेंगे भाई, इतना हमें तो वैसे भी हम सीए वाले बच्चे लिखने से वैसे ही डर लगता है, कहाँ बेकार में लिखने वाली बात करें, जब ऐसा कर सकते तो ऐसे ही करेंगे ना, और ये नहीं कटेगा मुझे ऐसा लग रहा। अभी आरटीपी अभी एमटीपी में डला हुआ, यहाँ तक कोई दिक्कत, सिर्फ पॉइंट नंबर 2 में दिक्कत है। हाँ, लेकिन ये जो लेटेस्ट है इसमें एक गलती कर रखा, प्रीमियम। सर प्रीमियम कितना लिखा हुआ है भाई, अगर मैं कहूं प्रीमियम की बात, मेन है प्रीमियम, ध्यान देना। प्रीमियम यहां कितना लिखा था, तो प्रीमियम यहां लिखा था, यहां कितना लिखा 0.75% पर एनम लिखा है, मतलब हर साल प्रीमियम देना पड़ेगा, ठीक है, 0.75%। और यहां प्रीमियम क्या लिखा है, यहां प्रीमियम लिखा 0.75% पर एनम नहीं लिखा है, ठीक है। तो हमें 0.75% निकालना है, इसमें तो कोई शक है नहीं है। यस। और इन्होंने भी कर रखा है, इन्होंने सॉल्यूशन में लिखा है कि हम तीस हजार रुपए देंगे प्रीमियम, यहाँ कहीं भी हर साल देंगे ऐसा नहीं लिखा, कोई दिक्कत नहीं है, हम प्रीमियम कितना देंगे तीस हजार रुपए एक साथ दे देंगे लमसम में। और यहाँ चा-, यहाँ हर साल देना, पर ये जो चालीस हजार है ना ये गलत निकाल रखा है, यहाँ होना चाहिए था कितना तीस हजार, ये एक गलती हुई है। यहाँ हर साल जाएगा, हर पर एनम लिखा है, यहाँ लमसम जाएगा, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, कम से कम कैलकुलेशन तो सही करो साहब, तीस हजार रुपये आना चाहिए, ठीक है जी। तो इस क्वेश्चन पे ध्यान दे दीजिएगा प्लीज। और आज मैं सोच रहा था कि लाइव आऊँ, आपसे रिवीजन लेक्चर्स के विषय में कुछ बातें करनी है और जो थ्योरी के लिए जो रिवीजन डालना है उस मैटर पे कुछ बात करनी है। तो मेरी कोशिश रहेगी, कोशिश क्या पक्का रहेगा कि तीन से चार में आपके पास पहली बार लाइव आ रहा हूँ, ठीक। अगर ऐसा लगा कि यार यार ये तो काम करेगा लाइव, तो मैं जितने भी डाउट्स हैं सब लाइव स्ट्रीमिंग में आपसे लिया करूँगा। वो मुझे पर्सनली ऐसा लग रहा है कि ये ज़्यादा अच्छा होगा, ठीक है। ये क्वेश्चन देखोगे। Thank you so much, bye bye.